आपका सवाल हमारा जवाब हेलो दोस्तों हम और हमारी टीम आप सभी के सवालों का जवाब देने की कोशिश कर रही है आज के इस विडियो में हम एक सवाल का जवाब जानेंगे ताकि जल्द से जल्द आपके सवाल का जवाब मिल जाए सवाल मच्छी को जल से बाहर निकालने पर वह क्यूं मर जाती है? जवाब दोस्तों हम सभी मच्छी को जल में सांस लेते हुए देखते हैं वह पानी के अंदर गुले हुए ऑक्सीजन की मदद से सांस लेती है फिर हमारे वातावरन में आने के बाद वह मच्छी मर क्यूं जाती है? जबकि हमारे वातावरन में जल में गुले ऑक्सीजन से ज़्यादा ऑक्सीजन उपस्थित है तो चलिए जानते हैं दोस्तों मच्छीओं के पास सांस लेने के लिए गलफडे होते हैं जो पानी को अपने अंदर चूस लेते हैं, और गलफडे में उपस्थित छोटे छिद्रों की मदद से ओक्सीजन को खीच कर अपने सांस लेने की क्रिया को पूरा करते हैं। साथ ही श्वसन के बाद वे कार्बन डायोकसाइड भी छोड़ते हैं, परन्तु जब हम उस मच्छी को खुले वातावरन में लेकर आते हैं, तो मच्छी के गलफड़े सूखने लगते हैं, और श्वास लेने वाली छिद्र बंद होने लगती हैं, जिस कारण मच्छी हमारे व सब्सक्राइब कर अपना यूगदान दे, धन्यवाद